हलो एवरिवन कैसे हैं आप सब मैं हूँ किशोर देजवानी आप लोगों का mathematics mentor स्वागत करता हूँ आपका आप ही के अपने मैगनेट मेंज में जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education गंडगाडन से लेकर class 12 तक अगर आप लोग cbsc बोट से तो आप लोगों के लिए तो यहां पर आपको मिल जाते हैं धेरो सारे practice question जिनकी मदद से आप लोग practice कर सकते हो और बड़िया बड़िया नंबर भी लेकर आ सकते हो और अगर आप हमारे e-books को अविल करना चाहते हैं तो link description box में डलवा दिये गया है आप वहां से जाके अविल कर सकते हैं तो थोड़ा ज हम बात करेंगे exercise 8.1 में question number 7 से लेकर 11 तक तो बड़िया तरीके से मस तरीके से हम लोग इसको समझते हैं सर जी आई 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 तो अब आपके पास question number 7 क्या है question number 7 है caught अगर आपके पास caught theta अगर आपके पास 7 by 8 है तो evaluate करना है आपको in key values ठीके न हो जाएगा हो ठीक है ना ठीक है तो अब caught theta 7 by 8 है अरे simple सी बात है अगर आपके पास एक right angle triangle है जो की right angle है यहाँ पर और theta आप यहाँ पर ही ले सकते हो यहाँ यहाँ पर ले सकते हो मैंने यहाँ पर लिया और यह ले लिया एक triangle ABC यह ले लिया थीटा यह ले लिया एक triangle ABC जो की right angle है कहाँ पर बीपर, simple है रहे tension वाली बात नहीं है, कोई भी मैं हूँ बाकी, तो tension की क्या बात है, आईए, तो अब आपके पास क्या है, अब आपके पास है, cod theta बराबर 7 by 8, cod theta बराबर 7 by 8, sir cod theta बराबर 7 by 8 है, लेकिन एक बात तो हम लोग जानते हैं, पंड़त बतरी प्रसाद की हरर बोले, हना, ठीक है, तो अब आपके पास cod theta 7 by 8 है, तो 10 से देखेंगे, तो perpendicular upon base, उल्टा कर देंगे, तो base upon perpendicular, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, k और k लगाना है, जहाँ पर लिख देना, कि यह तो अब आपका compare हो जाएगा, किस से perpendicular upon base होता है, 10, तो 10 का उल्टा होत मतलब यह हो जाएगा, base upon perpendicular, अच्छा, और यहाँ पर लिख देना, कि जहाँ पर k क्या है, k कोई भी एक positive number है, where k is any positive number, अब समझो, base और perpendicular सब है आपके पास, base किता है 7K, और perpendicular है 8K, समझ गए, समझ गए, PGT का यूज करना पड़ेगा, by using Pythagoras theorem, आपके पास AC का square किता आजाएगा, AC का square आजाएगा, AB का square प्लस BC के square के, तो AC का square किता है, नहीं पता यार, AB का square किता है, पता है 7K का whole square, BC 8K का whole square, भाई simple चल रहा है, जूट मत बोलना है, लेकिन सब कुछ simple चल रहा है ना, बात पक किये, ठीक है, अब इसको खोल के जराद जल्दी से हम लोग इसको solve करते है, तो 49K square, प्लस 64K square, AC किता हो जाएगा, 1 दे दिया तो यह हो जाएगा, आपके पास 50, 50 और यह हो जाएगा, रूट 11, 113 हो जाएगा शायद, यह रूट में 113 है ना, 113, K square हो जाएगा, देख बार फिर भी चेक कर लो, 9 और 4 हो जाएगा, 13, 6 और 4, 12, 12 और 13, 6 और 4, 10, 10 और 1, 11 हो जाएगा, बिल्कुल सही, तो AC आपके पास किता हो जाएगा, रूट 113 और K, यह हो जाएगा, आपके पास क्या, AC, रूट 113, K, अब समझो बात को, अब आपके पास, 1 प्लस साइन थीटा, 1 माइनस साइन थीटा, 1 प्लस कॉस थीटा, 1 माइनस कॉस थीटा, यह है, तो इससे हम लोग को क्या करना है, कि इससे हम लोग समझ गए, साइन थीटा, कॉस थीटा लगेगा, वो हमें निकालना पड़ेगा, तो अब y figure हम लोग क्या निकालेंगे sin theta निकालेंगे अब k, k, k हटा दो सबके k, k, k हटा दो और निकालो sin theta sin theta क्या हो जाएगा perpendicular upon hypotenuse यहाँ से देखोगे तो perpendicular यह और hypotenuse यह 8 upon root 1, 1, 3 और cos theta क्या हो जाएगा base upon hypotenuse base upon hypotenuse 7 upon root 1, 1, 3 और cos क्या हो जाएगा वो बात की बात है ठीक है, cos क्या हो जाएगा वो बात की बात है पहला question 1 plus sin theta, 1 minus sin theta यह सब है, मैं लिख देता हूँ लिख देता हूँ question कोई दिख कर नहीं है 1 plus sin theta 1 minus sin theta upon 1 plus cos theta 1 minus cos theta अब क्या करना है sin theta, sin theta, cos theta, cos theta सब कुछ रखतो तो यह हो जाएगा 1 plus sin theta 8 upon root 3 8 upon root 1, 1, 3 1 minus sin theta ठीक है 1 plus cos theta 1 minus cos theta 1 minus cos theta simple है, simple है a plus b a minus b a square minus b square a plus b a minus b a square minus b square ठीक है तो a square मतलब 1 का square minus b square 64 upon 1, 1, 3 clear है na a plus b a minus b मतलब a square मतलब 1 का square 1 minus b square मतलब 7 upon root 1, 1, 3 का square मतलब 49 upon 1, 1, 3 यहाँ से अब आपको क्या करना है LCM का process complete करना है इसको थोड़ा सा कोशिश करते कि हम थोड़ा छोटा करें ठीक है ठीक है तो अब यहाँ से देखो rule 1, 1, 3 minus 64 upon 1, 1, 3 whole upon 1, 1, 3 minus 49 upon 1, 1, 3 1, 1, 3 से 1, 1, 3 कट जाएगा ठीक है तो ultimately answer किता आएगा 1, 1, 3 में से जब 64 कट जाएगा तो बचेगा 49 upon 64 49 upon 64 ठीक है तो इसकी value हमने पूरी जब निकाली तो इसकी value कित्ती आगई 49 upon 64 अब इसके लिए cot square theta के लिए देखते है तो simple सी तो बात है अगर आपको cot square theta निकालना है ये second वाला तो यही हो जाएगा कि अगर आपको cot square theta निकालना है तो उसके लिए क्या कर दो उसके लिए आप cot theta का square कर दो cot theta आपके पास 7 by 8 है तो तो बस 7 by 8 का square कर दो जो कि कितना हो जाएगा 49 upon 64 same to same answer है दोनों के दोनों के same to same answer है I hope आपको चीजे बढ़िया और मस्त तरीके से समझ में आ गई होंगी ठीक है जल्दी से screenshot ले लो भई जल्दी से आप लोग screenshot ले लो जल्दी जल्दी काम कर लो हो गया आगे की बात करें चलो आगे की बात करते है अब अगर आपके पास है question number 8 तो इस question number 8 से हम लोग कैसे निप्टे है आईए मैं बताता हूँ आईए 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 मैं बताता हूँ क्या कह रहा है question number 8 question number 8 का कहना है कि 3 court a बराबर 4 तो check whether क्या इतना बराबर होगा एक दूसरे के अगर होगा या नहीं होगा वो अब आपको बताना है वो अब आपको बताना है चलो बता देते हैं तो आपके पास क्या है कि 3 court a बराबर 4 तो यार court a बराबर किता simple 4 by 3 किता 4 by 3 अच्छा तो अब आप ये चीज़ तो बहुत अच्छे से जानते हो कि जैसे हम लोगों ने इनको अगर रेशो से हटाया इनको रेशो से हटाया तो एक के के आ जाएगा यहाँ पर अब मेरी एक बात समझो 10 क्या होता है सर पीबीप एच्छबी के हिसाब से 10 होता है पर्पेंडिकुलर अपन बेस तो कॉट इसका उल्टा हो जाएगा मतलब बेस अपन पर्पेंडिकुलर हो जाएगा वो कित्ता हो जाएगा यह हो जाएगा बेस अपन पर्पेंडिकुलर बेस अपन पर्पेंडिकुलर तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा एक triangle बनाना पड़ेगा एक क्या करना पड़ेगा हम लुग क्यों कर रहे हैं यह सब भाई 10 से cot से 10 निकल सकता है लेकिन cos or sin भी तो चैहिए रहेगा न हमें तो इसलिए हम लोग कर रहे हैं अब आपको क्या करना है? यहाँ पर A लिखना है, यहाँ पर B लिखना है, और यहाँ पर C लिखना है. ठीक है? ठीक है. और A यहीं से देखना है, सारी चीज़ें. यहीं से देखना है. तो base यह और perpendicular यह है, theta के सामने वाली side perpendicular, जो की है 3 के, और यह है base 4 के. तो आपको यह चीज़ पता है, कि जब आप Pythagoras theorem को apply करोगे, तो यह आजाएगा 5 के. अच्छा. अब आपको KKK हटा देना सबका. Pythagoras theorem जब आप apply करोगे, तो आपके पास C किता आजाएगा? 5 के आजाएगा. ठीक है ना? ठीक है. तो अब आप क्या करोगे? अब आप निकालोगे 10. तो 10 निकालने की ज़रूरत ही नहीं है. 10 A को बस ऐसे लिखना आप, कि 10 तो कॉट का उल्टा ही होता है. 10 तो क्या होता है? 1 upon cot है. तो उस हिसाब से आपके पास कॉट किता था 4 by 3, तो वो हो जाएगा. 3 by 4. Simple. अब कॉस और साइन निकालना है. कॉस A निकालना है. तो कॉस A क्या होता है? वो समझो. यहां से अगर देखा जाए, तो यह हो जाएगा. आपके पास एक परपेंडिकुलर. यह हो जाएगा. बेस. अच्छा, सारी चीज़े हमें A से ही देखनी है. ठीके? और यह हो जाएगाma. । हो जाएगा सर जी. तो कॉस अगर देखा जाए, तो कॉस क्या हो जाएगा? कॉस क्या होता है? बेस अपान आपान हाइपाननास, 4 अपान 5 हो जाएगा. कॉस A, तो यहां पर हम लोग क्या करें एक लाइन खीच लो तो लाइन खीच लो वरना अब हम लोग किसकी वैल्यू निकालेंगे अब हम लोग निकालेंगे वन माइनस टैन स्क्वेर एकी अब ओन निकालेंगे वन माइनस स्क्वेर एक लाइन तो वन माइनस टैन स्क्वेर मतलब वन माइनस टैन कितना थ्री भाई फोर का होल स्क्वेर 1 प्लस 10 स्क्वेर है मतलब 1 प्लस 3 बाइ 4 का होल स्क्वेर तो यह कित्ता हो जाएगा 1 माइनस 9 बाइ 16 और 1 प्लस 9 बाइ 16 16 माइनस 9 अपॉन 16 मतलब कित्ता 7 अपॉन 16 भाई यहां से जब आप LCM का प्रोसेस पूरा कम्प्रीट करोगे तो आपके पास यहां पर कित्ता आजाएगा यह तो बच्चा 16 और यह हो जाएगा 16 माइनस 9 अपॉन यह हो जाएगा 16 प्लस 9 अपॉन 16 अच्छा 16 से 16 कट गया अब आपके पास यह कित्ता हो गया अब आपके पास 16 माइनस 9 कित्ता 7 7 अपॉन 25 7 upon 25 ये पूरा जब हमने solve किया ये पूरे को जब हमने solve किया तो किता आ गया 7 upon 25 अब ये क्या इसके परापर है तो आईए चेक करते हैं आईए ज़रा चेक करते हैं तो अब आपको क्या करना है अब आपको solve करना है इसको cos a cos square a minus sin square a क्या मतलब है कि जो cos a है उसका square कर दो मतला 4 by 5 का whole square कर दो 4 by 5 का whole square कर दो minus sin a है 3 by 5 उसका whole square कर दो तो अब 4 by 5 किता हो जाएगा 16 upon 25 और 3 by 5 किता हो जाएगा 9 upon 25 तो ये किता हो जाएगा 7 upon 25 अब ये दोनों बराबर आ रहे हैं की नहीं आ रहे हैं बिल्कुल आ रहे है बिल्कुल आ रहे है बिल्कुल आ रहे है देखो न भई यहाँ पर आपने क्या करा यहाँ पर आपने लिया LHS वाला पार्ट और यहाँ पर आपने क्या लिया यहाँ पर आपने लिए right hand वाला spot तो LHS बराबर RHS बिलकुल आ रहा है क्या लिख दोगे दियर फोर LHS बीरा पर RHS लिए रहे तो ऐसे थे हमारे question number 8 जो अब नहीं रहे जिनको हमने पूरा तोड़ फोड़ के solve कर दिया लिए रहे जल्दी आप लोग screenshot ले लिजे तो आगे की हम लोग बात करें आसान बहुत ज़्यादा आसान अब आगे की बात करते है अब आगे आपके पास क्या है कि आपके पास एक right angle triangle है ABC जो की right angle है B पर अगर आपके पास 10 है 1 by root 3 है तो आपको value इसकी fine करनी है fine करवा जेता हूँ आई एक triangle बनाते है ABC जो की right angle है B पर B पर तो मैंने बोले है यह A होगा और यह C होगा और यह right angle B पर होगा चलो बहुत शान दा तो अब आपके पास 10 A 1 by root 3 है लिख देना जो जो आपको given है वो आप लिख दो कि जो 10 A है यहाँ पर हम लोग solve कर रहा है question को कि जो आपके पास 10 A है ना वो कितना है 1 by root 3 ठीक है हमने फिर से वोई KKK लगा दिया सब कुछ लगा दिया अब सुनो KKK वागेरा आप लोग लगा दिया अच्छा अब सुनो पंडित बदरी प्रसाद हरर बोले से मुझे यह पता चला कि यह तो मेरे पास क्या होता है यह तो होता है perpendicular और यह क्या होता है यह तो होता है मेरे पास base तो मैंने यह दिमाग लगा है कि मुझे देखना है A से तो A के सामने वाली जो side होती है उसको मैं कहता हूँ perpendicular जो की निकल के आ गई 1 और यह हो जाएगा मेरे पास base जो की हो जाएगा root 3 तो अब मुझे क्या करना है अब मुझे ac fine करना है तो मैंने दिमाग लगाया और यूज किया Pythagoras theorem का तो मैंने यहाँ पर लिखा कि by using PGT by using Pythagoras theorem आपके पास ac का square बराबर ab का square plus bc का square होगा यार simple सी बात है Pythagoras है तो बिल्कुल होगा अच्छा ac का square ab किता है ab तो है root 3 का square और bc तो है 1 का square तो उस हिसाब से ac का square किता हो जाएगा 3 plus 1 मतलब ac किता हो जाएगा 2 देखो न यह हो जाएगा 4 तो square हो जाएगा तो root मतलब 2 2 आ जाएगा यार यह अब अगर यह 2 आ गया तो पहला आपको बोल रहा है sin ay cos c और cos ay sin c पहला आपको बोल रहा है मतलब sin और cos निकल रहा है a और c से sin और cos निकल रहा है a और c से और बस y इधर-उदर हो रहे है तो sin और a दोनों को निकालना है A और C से ठीक है तो अब आप इदर से क्या निकालो सबसे पहले तो सुनो साइन A निकालो साइन A क्या हो जाएगा पी बी पी एच एच बी से परपेंडिकुलर अपन हाइपोटनस अगर आप सारी चीज़े A से देख रहो तो यह परपेंडिकुलर होता है यह हाइपोटनस हो जाएगा और यह बेस हो जाएगा तो A से अगर आप देखोगे तो A के बिल्कुल सामने वाली साइट परपेंडिकुलर और यह हाइपोटनस मतलब sin A से देखना है तो perpendicular upon hypotenuse मतलब 1 by 2 अच्छा, cos को अगर आपको A से देखना है तो ये क्या हो जाएगा, simple सी बात है, base upon hypotenuse base upon hypotenuse, root 3 by 2 कितना सर जी, root 3 by 2 अच्छा, अब sin A और cos A तो आ गया अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं निकाल रहा हूँ C से मतलब sin C, अब मुझे सारी चीज़े C से देखनी पड़ेंगी तो मुझे अपना नजरिया बदलना पड़ेगा मुझे अपना नजरिया बदलना पड़ेगा क्योंकि मुझे सारी चीज़े कहां से देखनी है, C से देखनी है ये मीट जा, मीट गया, ठीक है अब मुझे सारी चीज़े काहाँ से देखना है तो c से अगर मैं देखूंगा तो थीटा के बिल्कुल सामने वाली साइड हो जाएगी पर्पेंडीकुलर यह हो जाएगा बेस और यह हो जाएगा हाइपोटनस simple बात है यार sin c कितना हो जाएगा sin c हो जाएगा आपके पास कितना perpendicular upon hypotenuse तो अब perpendicular यह और hypotenuse c है root 3 by 2 ठीक है sin c हो गया अब अगर हम लोग बात करें cos c की तो cos c कितना हो जाएगा simple सी बात है भाई क्या हो जाएगा base upon hypotenuse 1 by 2 कितना 1 by 2 1 by 2 अच्छा अब जरा question की बात कर लेते जो पहला question आपको बोला है न वो यहाँ पर find करते हैं आजाओ sin a cos c cos a sin c sin a cos c और cos a sin c यही है ना बिलकुल यही है यह मैंने कुछ गलत तो नहीं लिखा नहीं लिखा प्लस में है प्लस में है फिर एक बार माइनस में है ठीक है sin a किता है 1 by 2 रखो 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 जल्दी रखो into cos c किता है 1 by 2 ठीक है cos a किता है root 3 by 2 sin c किता है root 3 by 2 यह हो जाएगा 1 by 4 यह हो जाएगा 3 by 4 root 3 और root 3 3 2 2s are 4 3 और 1 4 upon 4 मतलब किता 1 और अबर आगया RHS है ना यह किता आगया आपके पास 1 आगया 4 से 4 कट जाएगा तो 1 मतलब इस पूरे की value इस पूरे की value किती निकली 1 अच्छा अब जड़ा इसकी value निकालने हम लोग आईए इसकी value निकालते तो अब अगर आपको इसकी value निकालनी है तो इसकी value भी आसानी से आप लोग निकाल सकते हो क्या है second question cos a cos c sin a sin c cos a cos c sin a sin c simple अब cos है तो आपके पास है root 3 by 2 cos c है 1 by 2 root 3 by 2 1 by 2 1 by 2 root 3 by 2 sin a किता 1 by 2 और sin c किता root 3 by 2 root 3 by 4 root 3 by 4 minus हो जाएंगे तो 0 simple सी बात होई यह minus हो जाएंगे तो इसका answer किता 0 हो गया क्या हो गया question number 9 10 जल्दी से screenshot ले लो इस प्यार प्लस क्यूआ 25 cm है PQ 5 cm का है आपको sin P, cos P और 10 P की value बतानी है एक सबसे पहले तो क्या करेंगे एक right angle triangle बताएंगे एक क्या करेंगे एक right angle triangle बनाएंगे आईए right angle triangle P, Q, R है जो की Q पर एक right angle है P, Q और R जो की right angle है Q पर P, R और Q, R 25 cm का है simple very simple चाब आपके पास P, R प्लस Q, R 25 cm का है P, Q, 5 cm का है अब आपको determine करना है sin P, cos P, 10 P अब आजब अब आप क्या कर सकते हो वो समझो P, Q, 5 cm का है P, R और Q, R 25 है तो मैं बोल रहा हूँ उदर से P, R निकालना ज़रा इसका P, R निकालो P, R किता आज़ागा इसका P, R भौत कर रहा है 25 माइनस Q, R देगा अब Q, R घाटे में जा रहा है तो थोड़ा दिमाग लगा के समझ लाएना बातों को कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ तो अब आपके पस क्या हो जाएगा और अब आप इसको PGT यूज करो क्या करो? PGT यूज करो लिखना by Pythagoras Theorem by using Pythagoras Theorem पाई थो गोड़ा स्थोरम अगर आप उस राइट रेंगल में यूज करोगे तो आपके पास क्या हो जागा पी आर का स्क्वेर बराबर पी क्यू का स्क्वेर प्लस क्यू आर का स्क्वेर पी आर का स्क्वेर आपके पास 25 माइनस क्यू आर है P Q किता है 5 का स्क्वेर और Q R किता है Q R तो Q R यह ठीक है A माइनस B का होल स्क्वेर किता हो जाएगा A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर माइनस 2AB मतलब 2AB 50 Q R 25 प्लस Q R हो गया Q R स्क्वेर से Q R स्क्वेर कैंसल आउट हो गया ठीक है अब आपके पास 50 Q R राइट से 25 यहाँ पर समझो यह 50 Q R को अगर आप यही रहना चाहते हो तो यही रख दो 25 माइनस 625 तो माइनस 50 Q R बराबर माइनस 600 माइनस से माइनस कट जाएगा Q R आजाएगा 600 अपॉन 50 तो अब 0 से 0 कट जाएगा है ना और 55 से अगर हम लोग बात करें तो Q R आजाएगा 12 Q R कितना आजाएगा 12 मतलब की हो गया 12 सेंटिमेटर और 25 माइनस 12 तो यह हो गया 13 सेंटिमेटर कैसे 25 माइनस 12 तो यह हो जाएगा आपके पास 13 सेंटिमेटर हो जाएगा अब ज़रा आगे की बात करता है अब ज़रा हम लोग आगे की बात करें तो अब हमें सारी चीज़े P से देखनी है ठीक है न? P से देखनी है और अब भी हमारे पास सब कुछ है देखा जाए तो अब हमें determine करनी है एक-एक की value हम एक-एक की value determine करेंगे अब यह अगर हमें sin P देखना है तो sin P क्या हो जाएगा समझो यहां से देखोगे तो यह हो जाएगा perpendicular यह हो जाएगा hypotenuse और यह हो जाएगा base नाम ध्यान रखना यह base हो जाएगा यह perpendicular हो जाएगा और यह hypotenuse हो जाएगा ठीक है अब sign P अगर देखना है तो पंडेत बदरी प्रसाज जी क्या बोलते हैं हरर बोलते हो तो तो पंडेत अपन हर मतलब perpendicular अपन hypotnes न सब से देखना है तो पर्पेंडिकुलर यह hypotenuse है 12 dificil ठीक है कॉस्टपी कितता हुझा यह जाएगा आई यह ज़रा वस्टपी देखते हैं cost P कित्सा हो जाएगा base upon hypotenuse base upon hypotenuse 5 by 13 ठीक है 10P कित्सा हो जाएगा perpendicular upon base perpendicular upon base 12 by 5 ठीक है कॉस्पी मतलब क्या बेस अपोन हाइपोटनस तो बेस अपोन हाइपोटनस हो गया 5 by 13 हो गया बात हो गई खतम तो यह हो जाएगा हमारा question number 10 complete clear है चलो हो गया आगया समझ में तो ऐसे sign P कॉस्पी और 10 P बढ़िया और मस तरीके से हो गया बस एक बर screenshot भी ले लिया चलो आगे बढ़ते हैं यह question तो आसानी यह बात तो माननी पड़ेगी है बिल्कुल मानीगे सर जी तो अब आपके पास क्या गया question आगया और बोल रहा है state whether the following are true or false justify your answer अरे simple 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 चलो किसी का अगर solution की जरूरत पड़ेगी तो यहाँ पर हमने page extra बढ़ा लिया है हम लोग यहाँ पर कर लेंगे अब ज़रा first question को समझो मुझे पता है true or false में बड़ी हसी आती है पता है कैसे मुझे ऐसे हसी आती है कि वो बोलता भाई कि यह शरीर किसका है जिसे और option में देदेगा आमिर खान या अमिताफ बच्चन फेस साफ साफ देखेगा चहरा साफ साफ देखेगा अमिताफ बच्चन जी का है तो पूछ़गा शरीर किसका है तो आम आमिर खान option में क्यों दिया बाई तो भाईया ऐसे ही करके हसी आती है कि अब इसकी भाशा तो मैं नहीं समझा क्योंकि मैं यहाँ पर तुक्का अगर मारूंगा तो ट्रू भी मार दूँगा और फॉल्स भी मार दूँगा पर अगर मैं इसको समझ के करूं अगर मैं इसको अच्छे से समझ के करूं तो मैं यहाँ पर फिर एक बार देख सकता हूं आजा आप यहाँ पर क्या लिखना आप यहाँ पर A लिखना यहाँ पर B लिखना और यहाँ पर C लिखना कुछ भी कुछ भी किसी को भी मान लो किसी को भी कुछ भी कुछ भी मान लो मेरा यह कहना है कि अब आपके पास यह हो जाएगा कित्ता अगर यह आप 3 cm मान रहे हो यह अगर आप 4 cm मान रहे हो तो पायतागुरस थूरम के इसाप से 5 cm हो जाएगा मेरे इसाप से पायतागुरस थूरम के इसाप से बिलकुल तो अब अगर आप इसे इधर से ही अगर 10 A निकालोगे भाई यह मैंने बिलकुल पायतागुरस थूरम के इसाप से लिया है आप भी ले hypotenuse तो ये हो जाएगा perpendicular मतलब BC और ये हो जाएगा hypotenuse मतलब किता 5 देखो PBP HHB ना अरे भाई मैं खुदी formula गलत लगा रहा हूँ है ना हाँ तो perpendicular upon base perpendicular किता है 4 base किता है 3 तो अब देखो जब आपने इसको इससे divide किया तो ये 1 से छोटा आएगा या 1 से बड़ा आएगा सर ये हमेशा 1 से बड़ाएगा रहे divide करके देख लो ये रहा 4 और ये रहा 3 3 1 जा 3 बचा 1 पॉइंट लगाए 0 और 3 3 जा 9 ये 1 से छोटा है गया 1 से तो बड़ा है 1.33 सम्तिंग कुछ आएगा हाँ जी 1.33 तो बोल रहा है वैल्यू जो टैने की होगी वो क्या हमेशा छोटी होगी बन से बिलकुल नहीं फॉल्स है ये फॉल्स है ये वो बड़ी भी हो सकती है और मैंने दिखाया यहाँ पे आपको तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्या है ये फॉल्स है हो गया सर जी फस्ट कोईशन तो हो गया फस्ट कोईशन बड़िया मस्त तरीके से हो गया अब ज़रा सेकंड भी हो जाएगा सेक ए आपके पास 12 बाई 5 है फॉर सम वैल्यू ओफ एंगल ए यार बिल्कुल केसी बाते कर रहा है बिल्कुल सही है तू सेक अगर 12 बाई 5 है फॉर सम एंगल ए तो बिल्कुल सही बोल रहा है न भाई तू तो बिल्कुल सही बोल रहा है बिल्कुल सही बोल रहा है ठीक है ठीक है सब अब यहाँ पर इस question को आप और सोचना और खुद भी करना यह केटी क्यूं दे रहा हूं हूंवग में अब इसका justification मुझे हूंवग में चाहिए बाकी यह सही है second 12 by 5 है for some value of angle A तो यह बिल्कुल correct है बिल्कुल correct है 110 10% correct है लेकिन मुझे इसका justification इसी के हिसाब से चाहिए और मुझे आप लोग दोगे अब ज़रा third वाले में आपको हसी नहीं है तो मेरे नाम बदल देना cos A is the abbreviation used for cosecant of angle A मेरे भाई यह देख कॉस और कॉसेक एक होता है क्या नहीं बिल्कुल गलत अच्छा कॉस का abbreviation क्या है कॉस का abbreviation है cosine c o s i n e और यह बोल रहा है cosecant of angle A बिल्कुल गलत है यह क्या है यह बिल्कुल false है के टी क्यों का मतलब होता है किशोर तेजवानी question जिसका answer हमें देना होता है comment में आप लोग मुझे इसका comment में answer दीजेगा क्या यह सही है यह गलत है ठीक है जी ठीक है अब cot A product है cot और A का अरे मेरे भाई cot और A का product नहीं होता वो वो यह बोलता है कि भाई some particular angle A से आप cot एक trigonometric ratio की value बता रहे हो तो cot product नहीं है cot और A का बिल्कुल गलत है यहां पर ऐसे मुझे हसी आने लगती है यार ऐसे questions पर मुझे हसी आने लगती है cot और A का product है भाई क्या बोलता दूबी किशोर सा रहे क्या तू और यह वाला question रहेगा homebag ktq यह वाला रहेगा भाया ktq किशोर तेजवानी question homebag question है ना sign आपके पास 4 by 3 A of some angle तो अब आपको इसका answer मुझे comment में बताना है clear है बता दोगे जल्दी बताओ बता दोगे ना बढ़िया तरीके से चलो बहुत शांदर बहुत बढ़िया तो अब बस हमारे पास इत्ता ही था I hope आपको सारी चीज़े बढ़िया और मस तरीके से समझ में आई होंगी तो हमारे magnet brains का तो काम ही यह कि ऐसे हम लोग आपको quality wise और free education provide करते रहेंगे वो भी kindergarten से लेकर class 12 तक अगर आप लोग CBSC board English mediums है तो क्यूंकि हमारे पास दो तरीके के courses है एक तो है English medium और दूसरा है Hindi medium अगर आप लोग CBSC boards है तो आप लोगों के लिए तो magnet brains का English medium channel है जो आपको provide करता है भया kindergarten से लेकर class 12 तक यह हमारी playlist है यहाँ पर आपको सारे ही teacher के सारी classes के सारी subject के सारे ही chapter के सारे ही topics के सारे ही subtopics के videos एक दम arranged format में मिल जाएंगे आप community के option में जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा magnet brains का update आप हमारे live sessions attend कर सकते हो भया आप हमारा app download कर सकते हो grab e-notes के option मे जाएंगे तो यहाँ से आप हमारे e-notes अवेल कर सकते हैं आप हमारी website visit कर सकते हैं यह video पसंद आए तो like share और subscribe कर दीजेगा आप हमें follow कर सकते हो facebook, instagram, twitter, telegram, whatsapp पे e-notes या e-books अगर avail करने हैं तो link description box में given है साथी साथ अगर आपका कोई दोस्त, कोई यारिया, कोई भी रिष्टितार अगर हिंदी मीडियम से है और अगर वो पढ़ना चाता है तो आप उसको बताइए magnet bins हिंदी मीडियम चैनल के बारे में जो provide करता है class 6 से लेकर class 12 तक वही quality wise और वही free education वो भी हिंदी मीडियम में with coverage डेली बोर्ड, बिहार बोर्ड, यूपी बोर्ड, एमपी बोर्ड, राजस्थान बोर्ड हमारे कुछ और भी courses है जिसका नाम है वेदिक math crash course और spoken English तो आज के session में सरफ इत्ता ही रखते है I hope आपको सारी चीज़े बढ़िया और मस तरीके से समझ भाई होंगी तो मेहनत आपको ऐसे ही करनी है और वीडियो को like, share and subscribe जरूर कर दीजेगा मिलते हैं next session में तब तक लिए bye bye अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एकी चीज़ बुलूँगा दोस्त की पढ़ाई करते रहें वह बहुत जादा जरूरी है bye bye